दोस्तों, आप बकरी पालन करते हैं तो आपके मन में हमेशा एक ख्याल आता होगा कि बकरी पालन में लोन कैसे ले या फिर सब्सिडी कैसे पास करवाए। जैसा कि आपको पता होगा कि 100 बकरी का भी पास होता है या फिर 50 बकरी का, तो उसमें जितना भी पैसा मिलता है, मान लीजिए आपका 20 लाख का पास हुआ तो उसमें से 10 लाख माफ़ हो जाती है। तो इसके बारे में बहुत लोगों को कम जानकारी है कि लोन का अप्लाई कैसे करें, फिर मिलेगा कैसे, बैंक से कैसे बात करें, ज़मीन कितनी होनी चाहिए, पूरी जानकारी हम आपको देंगे। अभी हम लोग पंजाब में भटिंडा में है, हमारे साथ राजवीर जी हैं, बहुत अच्छा इनका फार्म बनाए हुए हैं, साथ में फ्री रेंज मुर्गी पालन भी करते हैं, बकरी पालन भी काफ़ी सारा करते हैं। तो चलिए विशेष जानकारी इन्हीं से लेते हैं NLM के बारे में। नमस्कार राजवीर जी।
नमस्कार भाई, सत श्री अकाल।
आ, सर, जैसा कि आप बताएं कि हम किसान भाइयों को एक जानकारी देना चाहते हैं कि लोन कैसे ले, तो
हाँ हाँ, बढ़िया जानकारी देंगे, किसी चैनल पे नहीं दी होगी और दी होगी तो अधूरी दी होगी।
अच्छा जी, अधूरी पूरी जानकारी आप देंगे।
हम हाँ, और एक ही रिक्वेस्ट है, शुरू से लेके एंड तक पूरा वीडियो देखें।
हाँ जी,
अगर कोई स्किप कर गया तो उसमें उसका ही नुकसान होगा, वो मेरे को ना जिम्मेदार ठहराए, क्योंकि पूरा एक नंबर बताएंगे आज।
अच्छा जी, ओके जी,
और भारत सरकार काफ़ी टाइम से एक योजना शुरू की है NLM की, National livestock mission, जिसमें पोल्ट्री फार्म, सूर पालन, बकरी पालन।
हाँ जी, अच्छा अच्छा, हाँ जी, अच्छा जी।
हम आज बात करेंगे बकरी पालन की।
एक बार हम रोकना चाहेंगे आपको, जैसे NLM आप बताया है, जैसे स्टेट लेवल की आती है या केंद्र लेवल की, इसके बारे में बताया कि कुछ राज्य सरकार भी निकालती है, केंद्र सरकार भी।
हाँ जी, नहीं ये ये हाँ, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की है और भारत के पूरे राज्य में, पूरा जो दूसरा दिल्ली है, को, कोई भी है, कन्याकुमारी तक, तमिलनाडु वगैरह सब बिहार में पूरे एरिया में ये NLM की योजना लागू है।
अच्छा अच्छा, हर पूरे इंडिया। हाँ जी हाँ जी,
इसमें कोई भी फार्मर ले सकता है और सबसे अच्छी बात है ज़मीन वाला बंदा भी ले सकता है, जिनके पास ज़मीन नहीं है फार्म के लिए वो भी ले सकता है।
जो लीज पे खेती करते हैं।
हाँ, लीज पे लेके आप कर सकते हो, आपको भी वही।
ओके,
और इसमें ए, कोई कास्ट का नहीं है, जनरल, एससी, बीसी और ए, मर्द औरत का कोई नहीं है, सबको पचास परसेंट सब्सिडी है इसमें भाई।
अच्छा, सभी को है।
हाँ, इसमें पांच ग्रुप बना दिए सरकार ने।
अच्छा अच्छा अच्छा
इसमें छोटा किसान भी लिया है और बड़ा किसान भी लिया है। और सौ बकरी पाँच बकरे से शुरू होता है, दो सौ बकरी दस बकरे, तीन सौ बकरी पंद्रह बकरे और चार सौ बकरी बीस बकरे और पाँच सौ बकरी पच्चीस बकरे का मान लो हाँ होता है।
अच्छा अच्छा अच्छा, सबसे बड़ा वाला
हम आज बात करेंगे सौ बकरी और पाँच बकरी, क्योंकि हमारे फार्मर जो कम ज़मीन वाले और गरीब बंदे ज़्यादा जुड़े हुए हैं।
ज़्यादातर छोटे। हाँ जी,
और सौ बकरी पाँच बकरों पे होता है बीस से लेके पच्चीस लाख रुपया।
बीस से पच्चीस लाख का,
हाँ, लेकिन जो ऊपरला पाँच लाख रुपया उसका सब्सिडी नहीं आएगा। बीस लाख में आपको पचास परसेंट का सब्सिडी बनेगा, दस लाख,
यानी बीस लाख जो मिलेगा उसमें से दस लाख माफ हो जाएगा, दस लाख का उनको देना पड़ेगा लोन।
दस लाख मिलेगा। हाँ, उसमें क्या, और कई बंदों का सवाल होता है हमको पहले बकरी लेना पड़ेगा, पहले फार्म डालना पड़ेगा, फिर होगा ये।
हाँ जी,
आपके घर पे एक भी बकरी नहीं है, कोई फार्म नहीं है, उनको ही ये मिलना है।
अच्छा जी,
हाँ, ये पहले कोई डालने की और कहीं धक्के खाने की, बैंकों में कहीं आपको जाने की ज़रूरत नहीं है।
अच्छा जी,
आपने सबसे पहले इसका स्टेप होता है बकरी पालन का जो प्रमाण पत्र होता है, ट्रेनिंग का, सिखलाई का, वो होना चाहिए, ठीक है।
हाँ जी,
ये आपके कोई सरकारी अदारे जो होते हैं, सरकारी यूनिवर्सिटियाँ देती हैं और किसी भाई के पास सर्टिफिकेट नहीं है वो हमसे बात कर सकता है। हमारे हर माह हर मंथ में यहाँ ट्रेनिंग होती है बकरियों की।
अच्छा जी।
कोई भी स्टेट का बंदा आ सकता है, रहना खाना सब कुछ, हाँ सब कुछ मिलेगा।
वो सर्टिफिकेट भी मिलती है।
और बकरी पालन की पंजाब की बड़ी बड़ी बकरियां कैसे होती हैं, ठीक है, वो भी बताएंगे।
अच्छा बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
पहले नंबर पे प्रमाण पत्र हो गया, दूसरे नंबर पे आएगी डीपीआर होती है, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट होती है, प्रोजेक्ट फाइल आपके कोई भी सीए वो तैयार कर देगा, लेकिन उनको नॉलेज होनी चाहिए NLM के बारे में। हाँ, वो भी आपको नहीं मिलता, वो हमारे से बात करके आपको अच्छे रेट में गारंटी के साथ वो बनवा देंगे।
अच्छा अच्छा।
लेकिन उसमें क्या मैं बता देता हूँ, उसमें लूट होती है, पाँच छः हज़ार का काम रहता है प्रोजेक्ट फाइल का, उसमें सीए लेता है दस हज़ार बीस हज़ार, नहीं देना है आपने उसको, ठीक है।
हाँ हाँ। अच्छा जी।
पाँच छः हज़ार डीपीआर क्या होती है, उसमें आपका पूरा डॉक्यूमेंट होता है, क्या प्लान होता है, क्या सरकार का प्लान होता है, वो आपने बैंक को और सरकार को बताना है मैं कितनी कौन सी नस्ल पे कैसे। और इसमें आप भेड़ और बकरी में कोई भी नस्ल में आपका जो रजिस्ट्रेशन हुई है नस्ल की, उसमें आप ये NLM की योजना ले सकते हो।
हाँ जी। अच्छा अच्छा।
और सौ बकरी के लिए अभी आता है ज़मीन का, किसी को पता नहीं होता भाई कितनी ज़मीन चाहिए।
हाँ जी।
आप एक एकड़ जो होती है पंजाब की आठ कनाल होती हैं, ठीक है, एक एकड़ का आप लगा लो, हर अलग अलग होता है स्टेट का, एक एकड़ का आपको जवाबंदी उसका रजिस्ट्री होता है जो, वो लेना है। और आप, हाँ, आपका फार्म एक कनाल में बन जाएगा, मान लो अठारह सौ दो सौ गज में बन जाएगा आपका, लेकिन पूरा एक एकड़ का वो देखते हैं भाई हरे चारे के लिए और स्टोर के लिए, पानी के लिए वो पूरा ढूंढते हैं।
अच्छा एक एकड़ ज़मीन की होनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। चारे के लिए। हाँ हाँ।
हाँ, और ये अगर आपके पास ज़मीन नहीं है, ज़मीन का आप लीज पे भी ले सकते हो, लेकिन लीज पक्के तौर पे हो।
दस साल का जो पक्का लीज होता है वो बनवाना पड़ेगा कागज़।
हाँ, और कई प्रॉब्लम आती है, आधे बंदे जो देख रहे हैं ये प्रॉब्लम होगी भाई जो ज़मीन है मेरे पापा के मेरी मम्मी के नाम है और पढ़ा लिखा मैं हूँ, ट्रेनिंग मैं ली है, मैं बकरी पालन करना चाहता हूँ।
मुझे लेना है लोन।
हाँ, तो वो आप अपने पिता माता वो एक डॉक्यूमेंट वो लीज का ही बनाना है, आपको कोई ज़मीन हो रजिस्ट्री एक दूसरे के नाम करवाने की ज़रूरत नहीं है। आप एक सैंपल जो 500 का एफिडेविट होता है उस पर आपके फादर लिख के दे देंगे, मैं अपने बेटे को ये लीज पे दे रहा हूँ, इनको खेती करने की वो ये बकरी पालन करने को दिया जाए, बन जाएगा।
अच्छा अच्छा। वो कोर्ट से बन जाएगा।
और इसमें उसके बाद प्रोजेक्ट फाइल और इसका ऑनलाइन ही आप आपने भरना है, कहीं जाना नहीं है। NLM की वेबसाइट होती है, ठीक है, उस पर आपने जाके वो सीए ही भर देता है पूरा।
हाँ जी। ओ अच्छा अच्छा जी।
हाँ, उसके बाद आपका प्रोसेस शुरू हो जाता है दिल्ली से, और आपकी कैपिटल आती है फाइल, कैपिटल से आपके डिस्ट्रिक्ट में आती है, जिला स्तर में पशुपालन में आती है, और वो आपका देख के जाते हैं भाई ज़मीन है, बंदे हैं, रियल हैं, पूरा देख के फिर वो वापस फाइल दिल्ली जाती है, दिल्ली से आपके बैंक में जाएगी। कई बार बैंक मना करता है, और बैंक का आपने सरकारी बैंक और जो हाफ जो अर्ध सरकारी होते हैं उनमें भरना है।
अच्छा जी। हाँ जी। आप तो हो पंजाब पुलिस में दबदबा चलता है, आपको बैंक वाले कर देंगे, लेकिन बहुत सारे किसान भाइयों को तो बोलेंगे कि नहीं आप जाओ वापस।
हाँ। <laughs> नहीं नहीं, उसमें आपका सिब्बल और आप डिफॉल्टर ना हो बैंक के।
डिफॉल्टर। अच्छा अच्छा,
हाँ, इसमें वो बैंक वालों को करना ही पड़ेगा। जब ऊपर से पास होके आ जाएगा, आप शर्तें पूरी करते हैं, क्योंकि जो मेन सब्सिडी होती है वो सरकार ने देनी है, लोन उन्होंने देना है।
करना ही पड़े। हाँ जी।
और इसमें आपको इंस्टॉलमेंट किस्तों के राही पैसा देना है। एक महीना के भी कर सकते हैं, तीन महीने पे भी कर सकते हैं और छः महीने के बाद भी। और सबसे अच्छी बात है, इसके पहले साल कोई किस्त नहीं आती भाई।
अच्छा अच्छा। अच्छा, पहले साल कोई किस्त नहीं आती।
हाँ, क्योंकि फार्मर को पता है ये ब्रीडिंग लेनी है, सेटअप पूरा उसमें टाइम लग जाता है। सरकार ने बहुत अच्छी स्कीम बनाई हुई है, पहले साल कोई किस्त नहीं भरनी और इंटरेस्ट रेट है जो ब्याज लगता है वो दस परसेंट है इसमें, और वो जो सब्सिडी का निकल गया बाकी रह गया उस पर लगेगा, सब्सिडी वाले पे नहीं लगेगा।
अच्छा जी। अच्छा, बाकी दस लाख पे कोई ब्याज नहीं है, ये दस लाख पे ही है।
दस लाख पे आएगा उस पर, ठीक है।
अच्छा जी।
और बैंक में कोई चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं है, आपके डॉक्यूमेंट आपकी प्रोजेक्ट फाइल सही हो, आपको लोन मिल जाएगा। और सबसे अच्छी और बात सरकार ने जोड़ा है, इसमें बीमा किया हुआ जानवरों का भाई।
अच्छा अच्छा।
हाँ, इसमें क्या रहता है, कोई नया बंदा है, ज़्यादा नुकसान हो गया, सौ बकरी भी एकदम ज़्यादा होती है नए बंदे के लिए, इसमें आपका पहले बीमा होगा इसमें।
हाँ जी। बिल्कुल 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 बिल्कुल। अच्छा, जो सौ बकरी आप खरीद के लाते हो उसका बीमा हो जाएगा।
हाँ, बीमा होगा, अगर आपका नुकसान भी होता है वो सरकार या बीमा कंपनी वो आपको पेड करेगी।
अच्छा अच्छा, जैसे नया शुरुआत करते हैं तो नुकसान कुछ होता है तो उसको भी।
हाँ हाँ करेगी। और ये बहुत अच्छी स्कीम है, सभी भाई इसमें अप्लाई करें।
अच्छा अच्छा।
दस ग्यारह हज़ार रुपया विद आपकी ट्रेनिंग का और प्रोजेक्ट फाइल का खर्चा आएगा, ठीक है।
हाँ जी।
क्योंकि आज नौजवान काम करना चाहता है, बहुत मेहनती है, अपना युवा है जो सरकारी जॉब के लिए भागता रहता है, लेकिन नौकरी सबको सरकार दे नहीं सकती।
हाँ जी।
आपके पास पैसा भी नहीं है, थोड़ी बहुत एक दो एकड़ ज़मीन है तो आप उसमें भी ज़्यादा खेती नहीं कर सकते, लेकिन आप सरकार की ये स्कीम का फ़ायदा उठा के आप बहुत अच्छा और बहुत अच्छी आमदन ले सकते हो। सौ बकरी की बहुत बढ़िया आमदन जाएगी भाई।
अच्छा, जैसे NLM है, ये तो केंद्र सरकार की हुई, राज्य सरकार की भी कोई स्कीम ऐसी है क्या?
राज्य सरकार का नहीं पता जी, एक और स्कीम है P M E G P है, प्रधानमंत्री योजना, उसमें भी है, खादी बोर्ड जो होता है वो करता है, लेकिन उसमें सौ बकरी तक की है और उसमें 25 और 35 परसेंट सब्सिडी, औरतों को 35, एस सी बी सी को 35, जनरल को 25 परसेंट सब्सिडी है।
अच्छा जी। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
लेकिन वो लोन जल्दी एक महीने में पास हो जाता है, NLM का चार से पाँच महीना लग जाता है,
अच्छा, NLM में टाइम लगता है, वो जल्दी पास हो जाता है।
वो पास हो जाता है। लेकिन वो सौ बकरी तक ही कर सकते हैं, बीस लाख तक ही होता है, कम उसमें कोई भी कर लो। NLM में सौ से कम नहीं कर सकते। पीएमईजीपी में आपने पचास बकरी, सत्तर बकरी, तीस बकरी का करना है, वो करवा सकते हो, वो भी यही प्रक्रिया है।
उसका क्या प्रक्रिया है उसमें? अच्छा अच्छा।
उसमें आप अपने खाद्य बोर्ड जो होता है आपके डिस्ट्रिक्ट में होगा, वहाँ आप ऑफलाइन भी भर सकते हैं, ऑनलाइन भी। NLM में आप ऑनलाइन ही भरना है।
अच्छा, NLM में टोटल ऑनलाइन।
हाँ, और अभी हमारे आ, किसी के पास प्रमाण पत्र नहीं है, क्योंकि सरकार तो टाइम टू टाइम देती है, बताती भी नहीं है भाई कब ट्रेनिंग हैगी, है ना।
बिल्कुल। हाँ जी।
तो आप हमारे पास आ सकते हो, बठिंडा स्टेशन लगता है, आप आधी रात भी स्टेशन पे आओगे, वहाँ आपको होटल मिलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। आप पंजाब पुलिस में आपको टेंशन नहीं है कि पूरा भाई जी का।
हाँ वो हाँ वो इधर कोई टेंशन नहीं है, डरने की ज़रूरत नहीं है।
अच्छा जी।
कई बंदे हमने क्या रखा है, पाँच सौ आधार कार्ड पहले रखा हुआ है और टोटल साढ़े चार हज़ार रुपया खर्चा है, जिसमें खाने का, पीने का, रहने का और सर्टिफिकेट, और सर्टिफिकेट जो प्रमाण पत्र है वो पूरा ऑल इंडिया में चलता है हमारा।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी।
ये नहीं भाई पंजाब में काम करेगा हम।
अच्छा अच्छा। अच्छा, ऑल इंडिया काम कर।
हाँ, अभी हमारे पास बहुत दूर दूर से किसान भाई आते हैं यहाँ।
तो जैसे ये सर्टिफिकेट कहाँ से मान्यता प्राप्त है?
ये सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूव्ड है, स्किल इंडिया का हो गया, और भी दो तीन जो हमारे जो इंक्लूड है उसमें।
अच्छा जी।
हाँ, वो आपको कोई मना नहीं करेगा उसमें।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल सर, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ, धन्यवाद।
और और भी कोई जानकारी चाहिए तो जल्द ही आपके लिए नए
हाँ, आप कमेंट कर दें, बाकी सभी को कमेंट के साथ आपका आंसर मिल जाएगा। कई और भी इसमें हम वीडियो में ज़्यादा नहीं बता सकते, वीडियो लंबी हो जाएगा। आप कमेंट कर दें, आपको एक एक कमेंट का रिप्लाई मिलेगा भाई।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल, धन्यवाद किसान भाई।
धन्यवाद।